Hello everyone, welcome back to our YouTube channel medical and nurses hub. आज की क्लास में जो हमारा मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है वो है 20 जून को होने वाला पेपर, जिनका भी SGPGI के लिए पेपर है 20 जून को, और साथ ही साथ 20 जून को रतलाम GMC का भी पेपर है और अपकमिंग टाइम में BNS 04142 term and exam भी होने वाले हैं आपके। तो यहाँ पर जो भी लोग नए हैं प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ चैनल को ज़रूर शेयर करें, जिससे आपके अपकमिंग एग्ज़ाम में आपके लिए हेल्प मिल सके। तो मोस्टली लोगों ने SGPGI का ऑफिशियल सिलेबस है जो देख लिया होगा, वेबसाइट पर अपडेट कर दिया गया है। Most important and second thing कि आप ऐप को डाउनलोड कीजिए, हमारी जो ऑफिशियल ऐप है medical and nurses hub, जिनका भी NHM के लिए पेपर उनके लिए सभी पेपर्स अवेलेबल हैं। SGPGI का मेरे पास ओनली एक वन पेपर था तो मैंने आपके लिए अपलोड कर दिया था। एंड PGI के बहुत सारे पेपर्स हैं, यदि आप चाहें तो वो पेपर मैं आपको ऐप पर अपडेट कर दूंगी जहां से आप उनको ले सकते हैं। SGPGI का सिलेबस रहने वाला है वो मैं आपको यहाँ पर विद इन 2 मिनट में पूरा एक्सप्लेन कर देती हूँ। Then after हम इस क्लास को कंटिन्यू करेंगे जिसमें आपके 100 प्लस से ज़्यादा MCQ। Official syllabus है जो ओपन किया हुआ है, डायरेक्ट वेबसाइट पर आप जाके इसको देख सकते हैं कि आपको पेपर किस टाइप का आने वाला है, पैटर्न क्या रहेगा। और I think SGPGI के एडमिट कार्ड भी डाउनलोड होना स्टार्ट हो गए हैं, तो आप लोग प्लीज़ वेबसाइट को ज़रूर एक बार चेक कर लीजिए, क्योंकि जिनका 20 जून को पेपर है उसके एडमिट कार्ड इन्होंने अपडेट कर दिए हैं, तो आप एक बार चेक कर लें। तो डेट है जो आपकी फिक्स है 20 जून 2022 को आपका पेपर होने वाला है। एडमिट कार्ड आपको इन्होंने वेबसाइट पर I think update कर दिए हैं, तो आप जाके वहाँ एक बार प्लीज़ चेक कर लीजिए। अब आपका एग्ज़ाम का पैटर्न सिलेबस की बात करें हम, तो इन्होंने कहा है कि सिस्टर ग्रेड सेकंड के लिए पेपर होने वाला है। इसमें आपका सिलेबस इस तरीके से रहेगा कि आपको 10 नंबर की जनरल इंग्लिश आएगी, 10 नंबर का जीके आएगा, रीजनिंग आएगी, मैथ आएगी 10 नंबर की, और नर्सिंग आपकी 60 मार्क्स की आएगी। तो जो टोटल आपका 100 MCQs होने वाले हैं, 100 क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से आपका 60% आपकी नर्सिंग कवर करेगी जो आपने GNM BSc में पढ़ा हुआ है। बाकी 40% में GK general knowledge रहेगा, जनरल इंग्लिश है, रीजनिंग है और मैथमेटिकल एप्टीट्यूड है। तो यहाँ पर इन्होंने देखिए पूरा सिलेबस डिटेल में भी दिया हुआ है कि जीके जनरल नॉलेज एप्टीट्यूड में क्या पूछेंगे। तो यहाँ पर आपको रीजनिंग, जनरल नॉलेज, मैथमेटिक्स और जनरल इंग्लिश, तो इन्होंने कहा है कि आपसे बेसिक ही पूछा जाएगा जो अभी तक आपके एग्जाम्स में आए, आपकी 12th standard और 10th तक की है जो आपसे जीके जीएस वगैरह पूछ सकते हैं। जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस में आपको जो एट प्रेजेंट क्या हो रहा है वो सभी चीज़ें आएंगी। और यहाँ पर अब नर्सिंग सब्जेक्ट की बात करें तो ये जनरल जो जीके इन्होंने सभी के लिए, ऐसा नहीं कि ओनली नर्सिंग वालों के लिए, जितने भी एग्ज़ाम हैं आपके, चाहे Lab technician का हो और ट्यूटर के लिए भी इन्होंने यही कहा है। जिन लोगों ने ट्यूटर की पोस्ट के लिए अप्लाई किया है नर्सिंग में ही, कॉलेज ऑफ नर्सिंग में ट्यूटर की पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, तो उसमें भी इन्होंने यही चीज़ कही है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे सिलेबस की, तो सिस्टर ग्रेड सेकंड के लिए सिलेबस ये रहा है। यहाँ पर बेसिक साइंस में इन्होंने पूरी एनाटमी रख दी है आपके लिए। इन्होंने साफ कहा है फर्स्ट टॉपिक में ही आपका पेपर अच्छा आएगा, ऐसा नहीं है कि जो NHM exam होते हैं उस लेवल का आएगा पेपर आपका, हो सकता है थोड़ा हार्ड आए एज़ कम्पेयर टू, हो सकता है बहुत ईजी भी आए। तो यहाँ पर बेसिक साइंस में पूरी एनाटमी है, आपको बायोकेमिस्ट्री भी इन्होंने दी हुई है और आपको अलग अलग चीज़ें यहाँ पे बतानी है। नेक्स्ट न्यूट्रिशन में, तो न्यूट्रिशन में आपके पूरे आपको विटामिन मिनरल्स इनसे होने कमी से होने वाली डिसीज़ ज़्यादा होते हैं तो क्या प्लांट डाइट क्या रहेगी अलग अलग डिसीज़ पैटर्न पे। मेंटल हेल्थ और साइकेट्रिक नर्सिंग में भी आपको अच्छा खासा टॉपिक इन्होंने 7 टॉपिक दिए हैं, लेकिन इसमें आपकी पूरी साइकेट्रिक कवर हो जाएगी। फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग में आपके etiquettes, ethics, first aid, congenial safe environment है, बेसिक नर्सिंग प्रोसीजर है जो हमने नर्सिंग में पढ़े हुए हैं। और यहाँ पर रिकॉर्ड एंड रिपोर्ट्स आपको एग्जाम में 2 क्वेश्चन जरूर आएंगे रिकॉर्ड रिपोर्ट से। कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग के 10 टॉपिक हैं जिसमें आपकी पूरी कम्युनिकेबल, नॉन कम्युनिकेबल, पूरी डिसीज, सोशियोलॉजी, सब पॉइंट्स आपके कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग में कवर हो जाना है। MSN में भी पूरी डिसीज आपकी क्या किससे प्रिवेंट करेंगे, कैसे ट्रीट करेंगे, वो सब चीज़ें यहाँ पे आपकी आएंगी। पीडियाट्रिक में भी आपका पूरा ग्रोथ डेवलपमेंट, पूरे जो भी प्रोसीजर हैं, जो भी डिसीज़ होती हैं और low birth weight babies को हम कैसे मैनेज करेंगे, नॉर्मल बेबीज़ को कैसे मैनेज करेंगे, ये सब आएगा। OBG में आपको पूरी गायनेकोलॉजी इन्होंने दी है। स्पेशली इन्होंने कहा है कि एंटीनेटल केयर पूछा जाएगा आपसे, puerperium, child birth that means ante intra postpartum, और एपिजियोटॉमी रहेगा आपका, और मैनेजमेंट रहेगा यदि आपसे कोई इमरजेंसी, ऑब्स्टेट्रिकल इमरजेंसी आती है तो। और फैमिली वेलफेयर एडवाइस का मतलब है यहाँ पर आपकी फैमिली प्लानिंग मेथड्स हैं जो कवर हो जाएंगी। एडमिनिस्ट्रेशन एजुकेशन की मैंने आपको अलग से क्लासेस ली थी, तो आप उसको एक बार रिव्यू कर लें। तो यहाँ पर ये था आपकी नर्सिंग के लिए सिलेबस। अब यहाँ पर जो सिस्टर ट्यूटर का सिलेबस है वो भी एक बार आप लोग देख लीजिए, और जो लोग अलग अलग कैटेगरी के लिए एग्ज़ाम दे रहे हैं वो लोग प्लीज़ पूरा सिलेबस है जो एक बार चेक कर लें और अपनी तैयारी करें, क्योंकि आपके पास अब ज़्यादा टाइम नहीं है। आज ऑलरेडी है जो 8 जून हो चुकी है, आपका एग्ज़ाम है 20 जून को। तो जो लोग पेपर दे रहे हैं एक बार सिलेबस ज़रूर देख लेना, then after आपको ओनली रिवाइज़ करने का टाइम बस बचा है। तो यहाँ पर आपको पूरा टॉपिक है जो एक भी टॉपिक मिस नहीं करना है। सिस्टर ट्यूटर के लिए भी इन्होंने वही सेम है जो टॉपिक दिए हुए हैं, तो आपको जो आप अपने स्टाफ नर्स ग्रेड सेकंड के लिए तैयारी कर रहे हैं वही आपको यहाँ पे पढ़ना है। तो यहाँ पर अब हम बात करेंगे आज की क्लास की। तो आपकी आज की क्लास है और जो अपकमिंग आपकी 8 से 10 दिन तक क्लासें रहेंगी वो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग रहेगी। तो GK GS है जो मैं आपको पढ़ा दूंगी, मैथ भी बेसिक बता दूंगी, बट फिर भी आपको अपनी तैयारी है जो अच्छे से रखना है। बाकी नर्सिंग सब्जेक्ट्स आपके कवर करवा दिए गए हैं ऑलमोस्ट, लेकिन फिर भी आपको एक बार पूरे है जो।
कर लिया कि अब आपको एग्ज़ाम किस पैटर्न पे आएगा, तो 60% आपके नर्सिंग सब्जेक्ट्स हैं, बाकी 40% नॉन नर्सिंग है, तो आप उसकी भी तैयारी कीजिए अपनी। बट आपका नर्सिंग सब्जेक्ट है जो पूरा आपको नर्सिंग सब्जेक्ट पूरा GK GS English, क्योंकि इंग्लिश उतनी टफ नहीं आती है आपके एग्ज़ाम में, तो आपको अपना पूरा है जो 100% अच्छे से तैयारी करके रखनी है जो लोग 20 जून को एग्ज़ाम देने वाले हैं। MP NHM की जो लोग तैयारी कर रहे हैं, आप लोग प्लीज़ जो प्रीवियस सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी कंटिन्यू रखिए, क्योंकि आपके पेपर हैं जो उसी सिलेबस के पैटर्न को भी यदि फॉलो करेंगे तो आपको ज़्यादा कठिनाई नहीं आनी चाहिए, क्योंकि लास्ट टाइम पेपर और 2019 में जो NHM ने पेपर करवाए हैं अच्छे पेपर हुए हैं, सभी पेपर्स आपको अवेलेबल हो जाएंगे। तो यहाँ पर लास्ट क्लास में क्वेश्चन आपके लिए दिया गया था, क्वेश्चन था the effectiveness of contraceptive method is assessed by. जो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड की इफेक्टिवनेस हम कैसे असेस करेंगे, तो ऑलमोस्ट सबने आंसर सही दिया है, पर्ल इंडेक्स के द्वारा। पर्ल इंडेक्स क्या है कि यदि आपने कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड भी यूज़ की है लेकिन तब भी आप कंसीव कर लेते हैं, प्रेग्नेंट हो जाते हैं, that means क्या हो गया, फेल हो गई आपकी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड। तो वही यहाँ पर क्या, किससे हम फाइंड आउट करेंगे, पर्ल इंडेक्स से। It is defined as number of contraceptive failure. Contraceptive failure के लिए हम किससे चेक करेंगे, पर्ल इंडेक्स से, पर 100 women years of exposure. तो यहाँ पर एक फॉर्मूला दिया हुआ है। आज की क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन है, a scientific study of human population is referred as. तो ह्यूमन पॉपुलेशन की साइंटिफिक स्टडी करना क्या कहलाएगा, Population changes, population explosion, demographic transition या फिर डेमोग्राफी। तो यहाँ पर आपको कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग में वाइटल स्टैटिस्टिक्स हैं, तो वो यहाँ पर आपके डेमोग्राफी में पूरे कवर हो जाएंगे। तो आपको जो क्लासेस सेंसस के रिगार्डिंग, वाइटल स्टैटिस्टिक्स के रिगार्डिंग IMR, MMR, NMR ली गई हैं, वो आपको एक बार रिव्यू कर लेनी है। तो यहाँ पर पॉपुलेशन की साइंटिफिक स्टडी क्या कहलाएगी, demography. Next one is the administration of readymade antibody is called. यदि आप बाज़ार से एंटीबॉडी ला के खरीदते लेके आते हैं, परचेस करते हैं और आपकी बॉडी में इंजेक्ट कर देते हैं, तो ये कौन सी इम्यूनिटी कहलाएगी, natural active, natural passive, artificial active या फिर आर्टिफिशियल पैसिव इम्यूनिटी। जो इम्यूनिटी हम मार्केट से लाए और लाके आपकी बॉडी में इंजेक्ट कर दी, तो कौन सी इम्यूनिटी हो गई, ये होगी आर्टिफिशियल पैसिव इम्यूनिटी। अब इम्यूनिटी का चार्ट आप याद रखें, जिससे आपको बहुत ही इजी रहेगा ये समझना। तो इम्यूनिटी दो टाइप की होती है, एक्टिव सॉरी इननेट, जो कि at the time of birth रहेगी, ये स्पेसिफिक भी हो सकती है, नॉन स्पेसिफिक भी हो सकती है, और एक्वायर्ड जो कि हम जिसको अडॉप्टिव इम्यूनिटी भी कह सकते हैं। तो पैसिव होती है, एक्टिव होती है। फिर इसको भी नेचुरल में यदि लेके आते हैं तो नेचुरल जो मदर के मदर के थ्रू बेबी को मिलेगी वो क्या कहलाएगी? Passive natural acquired immunity. और जो एक्टिव में जो हमने मार्केट से लिए जो वैक्सीनेशन करवाए वो क्या कहलाएंगे? Active artificial passive immunity. तो इस तरीके की जो इम्यूनिटी होती है, तो यहाँ पर आपको ये चार्ट और बहुत सारे चार्ट्स अवेलेबल है वो इम्यूनिटी के याद रखना है। But most important thing, exam में या तो आपको रेडीमेड एंटीबॉडीज आएंगी या फिर प्लेसेंटा से जो बेबी को इम्यूनिटी ट्रांसफ़र होगी वो एग्जाम में आती है, या फिर इम्यूनिटी की डेफिनेशन एग्जाम में आती है। तो ये 5 से 6 क्वेश्चन हैं जो आपको क्लियर होना चाहिए। और यदि आप मार्केट से लेके इंजेक्ट करवाते हैं तो कौन सी इम्यूनिटी हो जाएगी? Artificial passive immunity. Next, और जो आपकी बॉडी खुद बनाएगी वो कौन सी इम्यूनिटी कहलाएगी? Natural immunity. Next one is which one of the following statistics is computed if one wants to compare the risk of some health related events such as disease or death in two groups. तो यदि हम क्या करना चाहते हैं, कंपेयर करना चाहते हैं रिस्क फैक्टर्स को लेके दो ग्रुप में या फिर दो डिसीज़ को लेके, डेथ को लेके दो ग्रुप में यदि हमें क्या करना है, कंपैरिजन करना है, तो वो क्या कहलाएगा, कौन सा स्टैटिस्टिक्स फिट बैठेगा इस चीज़ के लिए कि यदि हम दो चीज़ों के बीच में कंपेयर कर रहे हैं। तो ऑप्शन में incidence rate, point prevalence rate, relative risk ratio या फिर प्रिवलेंस रेट। तो यहाँ पर दो ग्रुप के बीच में हमें डिसीज और डेथ को लेके यदि कुछ कंपेयर करना है तो कौन सा हेल्थ स्टैटिस्टिक्स बेस्ट होगा, तो वो होगा यहाँ पर रिलेटिव रिस्क फैक्टर या फिर रिलेटिव रिस्क रेशियो। क्यों? क्योंकि यहाँ पर साफ कहा है compare the risk of some health related events, किस रिस्क फैक्टर के कारण ये डिसीज या फिर डेथ हो रही है, दो ग्रुप में कंपैरिजन करना है हमें, कैसे करेंगे? रिस्क रेशियो से। तो यहाँ पर आप किसको मार्क करेंगे? C, relative risk ratio. Incidence का रेट का मतलब होता है कि जो नए नए केस आ रहे हैं किसी डिसीज़ को लेके, वो प्रेवलेंस में ओल्ड और न्यू है जो दोनों इंक्लूड हो जाएंगे। Next one is the recovery period from the infection is called. तो यदि इन्फेक्शन से आप रिकवर हो रहे हैं किसी डिसीज़ के तो वो रिकवरी पीरियड यहाँ पर क्या कहलाएगा? ससेप्टेबिलिटी, इंक्यूबेशन, डिक्लाइन या फिर कन्वल्जेंस। तो यहाँ पर रिकवर होते हैं यदि आप किसी डिसीज से तो वो क्या कहलाता है आपका? कन्वल्जेंस। क्या कहलाएगा? कन्वल्सेंस। डिसीज के फर्स्ट साइन सिम्टम आपकी बॉडी में शो होते हैं तो वो क्या कहलाएगा? Incubation period. Next one is what is the formula for normal mean pulmonary artery pressure. तो यहाँ पर डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है कि मीन पल्मोनरी आर्टरी प्रेशर कैसे चेक करेंगे।
तो यहाँ पर pulmonary artery systolic pressure plus 2 into pulmonary artery diastolic pressure divided by 3। ये फॉर्मूला आपको अपने माइंड में सेट करके रखना है। हो सकता है आपको एग्जाम में सिस्टोलिक प्रेशर डायस्टोलिक प्रेशर बता दें पल्स आर्टरी पल्मोनरी आर्टरी का, और आपको कैलकुलेट करना पड़े तो आपको ये फॉर्मूला है जो याद रखना है। चाहे तो आप अपनी नोटबुक में या फिर स्क्रीनशॉट लेके इसको रख सकते हैं। अब जो नॉर्मल होता है, नॉर्मल कितना होता है, mean pulmonary artery pressure range पूछते हैं तो 20 से 25 mm ऑफ Hg। यदि नॉर्मल सिस्टोलिक कितना है 30 mm ऑफ Hg, diastolic कितना होगा 20 mm ऑफ Hg। क्या है? Pulmonary artery systolic pressure. तो यहाँ पर आपको जब मीन निकालना हो तो दोनों को कैलकुलेट करके निकाला जाएगा। जो नॉर्मल होगा वो कितना होगा 20 से 25 mm of Hg। Next one is which of the following immunity is obtained during a life time. तो कौन सी इम्यूनिटी है जो लाइफ टाइम रहेगी? Acquired, active immunity, passive immunity या फिर नन ऑफ the above. तो कौन सी इम्यूनिटी है जो कि लाइफ टाइम रहेगी? तो वो है यहाँ पर एक्वायर्ड इम्यूनिटी। कौन सी हो जाएगी? एक्वायर्ड इम्यूनिटी जो कि लाइफ लॉन्ग है जो रहेगी। Next one is hepatitis is an example of. तो हेपेटाइटिस किस टाइप का एग्जाम्पल है? सब यूनिट वैक्सीन का, किलर वैक्सीन का, टॉक्साइड वैक्सीन का या फिर रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन। तो किस टाइप का एग्जाम्पल है हेपेटाइटिस? तो हेपेटाइटिस है किसका? रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन का। ऐसी वैक्सीन जो डीएनए टेक्नोलॉजी के थ्रू बनाई जाती है वो क्या कहलाती है? Recombinant vaccine. तो यहाँ पर हेपेटाइटिस बी जो वैक्सीन दी जाती है तो इसमें भी क्या होता है, हेपेटाइटिस बी वायरस कौन सा वायरस है? DNA virus. तो यहाँ पर भी हेपेटाइटिस किस टाइप का एग्जाम्पल हो जाएगा? रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन, जिसमें क्या किया जाता है? Vaccine produce through the recombinant DNA technology. तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होना चाहिए? Recombinant vaccine. Next one is which of the following statement is true about the IgM of humans. तो ह्यूमन बीइंग में इम्यूनोग्लोबुलिन एम को लेके कौन सा पॉइंट है जो सही है? IgM can cross the placenta, IgM can protect the mucosal surface, IgM is produced by high affinity plasma cells या फिर IgM is primarily restricted in the circulation. तो यहाँ पर प्लेसेंटा को क्रॉस करना बताया है, तो प्लेसेंटा के लिए कौन सा इम्यूनोग्लोबुलिन है जो क्रॉस कर सकता है? तो प्लेसेंटा को ओनली IgG बस है जो क्रॉस कर सकता है। तो यहाँ पर IgM है जो बहुत माइनर वे में क्रॉस कर सकता है, लेकिन यहाँ पर कहा IgM can cross the placenta, IgM can protect the mucosal surface, IgM is produced by high affinity plasma cells या फिर IgM is primarily restricted in the circulation. तो यहाँ पर आपको सही पॉइंट बताना है। तो IgM है जो प्लेसेंटा को क्रॉस नहीं करेगा क्योंकि ओनली IgG बस प्लेसेंटा को क्रॉस कर सकता है। म्यूकोसल सरफेस पे को भी ये प्रोटेक्ट करने का काम नहीं करेगा। एंड यहाँ पर सबसे ज़्यादा IgM नहीं होता है। तो यहाँ पर IgM का जो ट्रू पॉइंट है वो क्या है, IgM is primarily restricted in the circulation. IgM है जो डायरेक्ट आपके सर्कुलेशन में नहीं जाएगा, ये क्या होगा, रिस्ट्रिक्टेड रहेगा। यहाँ पर सही पॉइंट पूछा है तो आपका सही आंसर क्या होगा, D. IgM is primarily restricted in the immunoglobulin है, उनके टाइप और फंक्शन दिए हुए हैं जो आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर क्या था कि सही पॉइंट IgM को लेके बताना था, तो क्या था कि IgM circulation को है, सर्कुलेशन में क्या रहेगा, रिस्ट्रिक्टेड होगा। तो यदि IgM की बात करें तो IgM largest antibody है ह्यूमन बॉडी में, और ये सबसे पहले कोई भी आपको इन्फेक्शन होगा या कुछ भी होगा सबसे पहले IgM है जो क्या होगा, रिलीज होगा। IgG की बात करें तो 75 से 85% ऑल एंटीबॉडीज़ का ये क्या रहेगा, IgG रहेगा। और प्लेसेंटा को क्रॉस करने का काम भी यही करेगा। प्लेसेंटा को पैसिव इम्यूनिटी भी कौन प्रोवाइड कराएगा, IgG। IgG only placental barrier को क्रॉस कर सकता है। अब IgA की बात करें तो IgA का काम होता है इम्यूनोग्लोबुलिन A का काम, क्योंकि ये फर्स्ट डिफेंस के साथ साथ क्या करेगा, सलाइवा, टीयर्स, इंटेस्टाइनल जूस और मिल्क में है जो रहेगा। IgE respiratory tract infection जो भी म्यूकोसा है वहाँ पर ये रहेगा। तो यहाँ पर IgM का ये काम नहीं होगा जो यहाँ पर ऑप्शन में दिया हुआ है। IgE का काम क्या है, म्यूकोसल लाइनिंग में प्रेजेंट रहेगा, तो रेस्पिरेटरी GI tract और टॉन्सिलाइटिस में। तो ये जनरली एलर्जी होती है जब, या फिर हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन होता है, तब क्या होगा, IgE है जो ज़्यादा है जो एक्टिवेट रहेगा। Next one is interferons are, तो इंटरफेरॉन्स क्या हैं, cytokines barrier, physical barrier, cellular barrier या फिर फिजियोलॉजिकल बैरियर। तो इम्यूनोग्लोबुलिन को लेके आपके लिए प्रीवियसली 2 या 3 क्लासेस मैंने सेपरेट ली हैं, 10-10 मिनट में पूरा पढ़ाया हुआ है, तो आप उन क्लास को ज़रूर प्रेफर कीजिए, वहाँ से आपको इम्यूनोग्लोबुलिन और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा क्योंकि 2-3 क्वेश्चन आपको रखे हुए मिलेंगे। तो इंटरफेरॉन्स क्या है, साइटोकाइन बैरियर हैं, फिजिकल बैरियर हैं, सेलुलर बैरियर हैं या फिर फिजियोलॉजिकल बैरियर हैं। तो यहाँ पर जो साइटोकाइंस हैं, साइटोकाइंस क्या हैं, सॉरी इंटरफेरेंस क्या है, साइटोकाइंस बैरियर जो कि स्मॉल प्रोटीन होंगे जो कि ग्रोथ और एक्टिविटी को अदर इम्यून सिस्टम और ब्लड सेल से क्या करेंगे, कंट्रोल करने का काम करेंगे। तो साइटोकाइंस क्या हो जाएंगे यहाँ पर, इंटरफेरेंस क्या है, साइटोकाइंस बैरियर जो कि क्या करेंगे, सेल और ब्लड सेल्स की एक्टिविटी को कंट्रोल करने का काम करेंगे।
Which of the following cells of the immune system does not perform the phagocytosis? तो phagocytosis की प्रोसेस में कौन सा है जो इम्यून सिस्टम काम नहीं करेगा या फिर अपना है जो परफॉर्मेंस नहीं देगा फैगोसाइटोसिस में? ऑप्शन है मैक्रोफेज, न्यूट्रोफिल, इसोनोफिल या फिर बेसोफिल। तो यहाँ पर जो फैगोसाइटोसिस है जिसको हम क्या कहते हैं, फैगोसाइटोसिस प्रोसेस में क्या होगा, जो भी पार्टिकल्स मोर देन 0. Mu diameter से बड़े होंगे, चाहे वो सब्सटेंस हो, फॉरेन सब्सटेंस, एपोप्टिक सेल्स हो या फिर कुछ अदर सेल्स हो, तो उन सबको फैगोसाइटोसिस का मतलब क्या होता है, इंगल्फ करना, इंजेस्ट करना, खाना। तो कौन सी सेल्स हैं जो ये काम नहीं करेंगी? तो ये काम कौन नहीं करेगा, बेसोफिल, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा साइज में छोटी होंगी इसलिए। तो फैगोसाइटोसिस में कौन है जो इम्यून सिस्टम की सेल्स नहीं होंगी, तो क्या है, बेसोफिल्स, बाकी सब करेंगी। Next one is monocytes differentiate into which kind of phagocytic cells? तो मोनोसाइट्स हैं जो फैगोसाइटिक सेल्स से किस तरीके से डिफरेंट हैं, न्यूट्रोफिल के कारण, बी सेल्स के कारण, मैक्रोफेज के कारण या फिर टी सेल्स के कारण। तो फैगोसाइटिक मोनोसाइटिक के बीच में क्या डिफरेंस है, वो है मैक्रोफेज का। क्या है, मैक्रोफेज का। Next one is the first line drug for treatment of mania are. तो मैनिया की फर्स्ट लाइन ड्रग क्या है? लिथियम, वाल्प्रोएट, दोनों हैं। अब ऑप्शन में दोनों दी हुई हो, कहा है both of the above और नन ऑफ the above, आप चूज कीजिए कि क्या सही होगा। तो वो होगा यहाँ पर लिथियम वाल्प्रोएट, दोनों है जो ड्रग ऑफ चॉइस मानी जाती है मैनिया के ट्रीटमेंट में। मैनिया जिसको हम क्या कहते हैं, हाइपर एक्टिविटी भी कहेंगे, इसी का अपोजिट क्या हो जाता है, डिप्रेशन। मैनिया को कैसे ट्रीट करेंगे, यदि वाल्प्रोएट ना हो एग्जाम में लिथियम बस हो तो आप उसको भी मार्क कर सकते हैं, क्योंकि लिथियम और वाल्प्रोएट दोनों ही क्या है, ड्रग ऑफ चॉइस मानी जाती हैं मैनिया के लिए। उनको हम क्या कहते हैं, एंटी मैनिक मेडिसिन, और एक तरीके से एंटी साइकोटिक मेडिसिन भी है। Next one is digoxin should not be given if patient is having. तो डिगॉक्सिन हमें कब नहीं देना है, जब पेशेंट को क्या हो, ब्रेडिकार्डिया हो, हाइपरटेंशन हो, हाइपोटेंशन हो या फिर टैकीकार्डिया हो। तो ब्रेडिकार्डिया का मतलब होगा जब पल्स रेट बिलो 60 हो, टैकी का मतलब होगा हाई होगी मोर देन 100 से ज़्यादा। अब यहाँ पर डिगॉक्सिन हमें कब नहीं देना है, जब पेशेंट को ब्रेडिकार्डिया हो, क्योंकि ऑलरेडी ब्रेडिकार्डिया में पल्स रेट क्या है, लेस देन 60 रहेगी जब माना जाएगा, और यदि और हम उस टाइम पर डिगॉक्सिन दे देंगे तो क्या करेगी, और कम कर देगी पल्स रेट को, जिससे पेशेंट के लिए और ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। डिगॉक्सिन हमें कब नहीं देना है, जब पेशेंट को ब्रेडिकार्डिया हो, अवॉइड करना है, विथहेल्ड करना है। Next is At 10 hour of age, an infant has a large amount of mucus and becomes cyanotic. What should the community health officer do first? तो यदि किसी बच्चे को 10 घंटे हुए हैं बच्चे की डिलीवरी को, 10 घंटे का बच्चा है, 10 आवर उसकी यदि एज कहें तो बहुत ज़्यादा म्यूकस सीक्रेट हो रहा है उसको, बच्चा कैसा होता है, साइनोटिक होते जा रहा है, तो आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी क्या होगी? Record the incident, administer the oxygen, suction या फिर इंसर्ट NG tube. तो ऐसे केस में यदि आपको क्या है, ऑक्सीजन भी एडमिनिस्टर करना है और सक्शनिंग भी है, और बच्चा यदि बताया है कि कैसा है, साइनोटिक होते जा रहा धीरे धीरे, तो यहाँ पर आप सबसे पहले सक्शनिंग करेंगे। क्या करेंगे? सक्शनिंग करेंगे। पहले माउथ से सक्शन करेंगे, then after nose से करेंगे, जिससे बच्चा क्या है, एस्पिरेट ना कर पाए। तो यहाँ म्यूकस को एस्पिरेट ना कर पाए। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या है कि बच्चा 10 घंटे का है, बहुत ज़्यादा म्यूकस का सीक्रेशन कर रहा है, साइनोटिक हो रहा है, तो ऐसे केस में आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी क्या होगी? सक्शनिंग करना। अब सक्शनिंग कैसे करना है? फर्स्ट माउथ से, then after nose से। अनकॉन्शियस क्लाइंट हो, बच्चे हों, इन सभी में कैसे करेंगे हम? पहले माउथ से, then after nose से, जिससे जो बच्चे हों या फिर अनकॉन्शियस क्लाइंट हो, क्या करें, म्यूकस को एस्पिरेट ना कर पाएँ। Next one is which of the following drug will be administered to treat anaphylactic reaction? तो एनाफिलेक्टिक रिएक्शन किसी वेनम के कारण, जहर से भी हो सकती है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम से हो सकती है, हार्ट प्रॉब्लम से हो सकती है। तो एनाफिलेक्टिक रिएक्शन को ट्रीट करने के लिए कौन सी मेडिसिन हम यूज़ करेंगे या फिर ड्रग ऑफ चॉइस की बात करें तो ऑप्शन में सोडियम बाइकार्बोनेट, एपिनेफ्रिन, डिगॉक्सिन या फिर एट्रोपिन। तो एनाफिलेक्टिक रिएक्शन को ट्रीट करने के लिए हम क्या दे सकते हैं? एपिनेफ्रिन। क्या देंगे? एपिनेफ्रिन। नेक्स्ट वन, यहाँ पर जो मैंने बताया कि एनाफिलेक्टिक रिएक्शन आपको किसी भी ब्लॉकिंग ब्रीदिंग से भी हो सकता है, एयरवे नैरो है तो भी हो सकता है, बीपी आपका सडनली ड्रॉप हो जाए, क्या हो जाए, बहुत ज़्यादा कम हो जाए, पल्स बहुत ज़्यादा वीक हो जाए, तो ये क्या होगा आपका एनाफिलेक्टिक रिएक्शन होगा। तो ऐसे केस में आपको जो ड्रग ऑफ चॉइस क्या है वो है epinephrine. Next one is what type of immunity is transferred to the fetus through the placenta. तो जस्ट मैंने आपको अभी बताया कि कौन सी इम्यूनिटी है जो फीटस को ट्रांसफ़र होती है बाय the placenta के। Passive artificial, active artificial, passive natural या फिर एक्टिव नेचुरल। तो यदि बच्चा जब अपनी खुद की इम्यूनिटी बनाता तो वो क्या कहलाती है? Active natural immunity. लेकिन ये उसको कहाँ से मिल रही है? अपनी माँ से मिल रही है, तो ये क्या हो जाएगी? पैसिव हो जाएगी। और जो इम्यूनिटी मिल रही है वो कौन सी मिल रही है? नेचुरल। तो क्या कहलाएगी? Passive natural immunity.
Next is in 28 days human ovarian cycle ovulation occurs. तो ओवुलेशन का मतलब होगा एग का रिलीज होना। तो ओवुलेशन की प्रोसेस यदि 28 डेज की ह्यूमन मेंस्ट्रुएशन साइकिल है, ओवेरियन साइकिल है, तो ओवुलेशन कब होगा, एग किस दिन रिलीज होगा? डे 5th में, डे 28 में, डे 1 में या फिर डे 14 में। तो यहाँ पर यदि ओवेरियन साइकिल, मेंस्ट्रुअल साइकिल आपकी क्या है, डिफरेंट है, किसी की 35 डेज में, किसी की 20 डेज में, बट जो एक रेंज मानी जाती है वो कितनी मानी जाती है, 28 दिन। तो यदि 28 दिन में है तब ओवुलेशन की प्रोसेस कब होगी, 14वें दिन में। कब, डे 14 में। Next one is in human each kidney has large number of filtration units called. तो ह्यूमन बॉडी में जो किडनी है वहाँ पर बहुत सारी फिल्ट्रेशन यूनिट्स होती हैं, वो क्या कहलाती हैं? न्यूरॉन, नेफ्रॉन, न्यूट्रॉन या फिर नेपच्यून। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, तो क्या कहलाती हैं, नेफ्रॉन। किडनी की जो फंक्शनल यूनिट किसको कहा जाता है, नेफ्रॉन को। ब्रेन की पूछें तो न्यूरॉन को। Next one is life span of human RBC. तो ह्यूमन आरबीसी का जीवन काल कितना होता है, 120 दिन का, 120 days. Next is when assessing a child with chronic hypoxia CHO should monitor for. तो यदि बच्चे को क्या है, क्रॉनिक हाइपोक्सिया है, टिश्यूज में ऑक्सीजन की कमी हो रही है, CHO as a nurse, as a staff nurse आप क्या करेंगे? Subcutaneous haemorrhage, decreased RBC count, clubbing of fingers या फिर स्लो इरेगुलर रेस्पिरेशन। तो बच्चे को यदि क्रॉनिक हाइपोक्सिया है तो ऐसे केस में आप क्या है जो सबसे पहले चेक करेंगे जिससे आपको पता चलेगा कि क्रॉनिक हाइपोक्सिया डेवलप हो रहा है बच्चे में। तो यदि क्रॉनिक हाइपोक्सिया है तो ऑक्सीजन की क्या होगी, कमी कम होगी टिश्यूज़ में, और ये क्या करेगा, क्लबिंग ऑफ फिंगर है जो आपको देखने को मिलेगा। कैसी होंगी फिंगर्स, क्लबिंग फिंगर्स रहेंगी जो आपको देखने को मिलेंगी। Next one is why should you cover burn with a clean और स्टेराइल ड्रेसिंग। तो जो बर्न पेशेंट होते हैं उनको क्लीन और स्टेराइल ड्रेसिंग से कवर करके रखते हैं, तो ऐसा क्यों करते हैं? To stop the bleeding, to cool the burned area, to prevent the infection, to keep a burned area warm. तो यदि किसी बर्न पेशेंट को हम क्या करते हैं, स्टेराइल ड्रेसिंग से क्या करते हैं, कवर करते हैं, तो ये क्यों करेंगे कि हम इन्फेक्शन को प्रिवेंट कर सकें। Next is 1 PHC covers how many population. तो PHC, CHC और सब सेंटर ये हमने तीनों पढ़े हुए हैं। तो एक PHC में कितनी पॉपुलेशन कवर की जाती है, 20,000 से 30,000 तक। 20,000 है प्लेन एरिया के लिए, 20,000 है हिली ट्रैवल एरिया के लिए और 30,000 है जो भी प्लेन एरिया है वहाँ के लिए। CHC का पूछें तो 80,000 जो उबड़ खाबड़ एरिया है, पहाड़ी इलाके हैं, और 1,20,000 प्लेन एरिया के लिए।
Next one is a client is admitted to the hospital in active labour after an amniotomy, the CHO should expect. तो यदि कोई क्लाइंट को हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है एक्टिव लेबर के साथ में, तो एमनियोटॉमी के बाद है जो as a CHO as a nurse आप क्या चीज़ एक्सेप्ट करेंगे, सॉरी एक्सपेक्ट करेंगे कि क्या हो सकता है आफ्टर that amniotomy. Option में है यहाँ पर less comfort with contraction, increased fetal heart rate, progressive dilatation and effacement, diminished vaginal bleeding. तो यदि कोई क्लाइंट क्या है एक्टिव लेबर के साथ हॉस्पिटल में आया है, एमनियोटॉमी की गई है, तो इसके बाद क्या हो सकता है? एमनियोटॉमी के बाद प्रोग्रेसिव डायलिटेशन एंड इफासमेंट है जो देखने को मिलेगा। मेम्ब्रेन को रप्चर किया गया है आर्टिफिशियली, एमनियोटॉमी की गई है, तो इसके बाद क्या होगा? डायलिटेशन और इफासमेंट देखने को मिलेगा। Next is a patient appear more pale than usual, the CHO should do और the staff nurse should do. तो यदि पेशेंट क्या है बहुत ज़्यादा पेल दिख रहा है तो आप क्या करेंगे? Get the patient a snack, note it on the chart, ask the patient how he feels and take his vital sign immediately, या फिर offer a glass of water. तो यदि पेशेंट बहुत ज़्यादा पेल दिखाई दे रहा है तो ऐसे केस में आप क्या करेंगे? पेशेंट से पूछेंगे कि आप कैसा फील कर रहे हैं और उसके वाइटल साइन तुरंत है जो चेक करेंगे। Next is important objectives of health services are. तो हेल्थ सर्विसेज के इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्या हैं? Promotion of health, cure from the disease, prevention of disease या फिर ऑल ऑफ the above. तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्या है हेल्थ सर्विसेज के? तो वो है all of the above. Health को प्रमोट करना, डिसीज से क्योर करना और डिसीज से प्रिवेंट करना, ये सब क्या हो जाएंगे? हेल्थ सर्विसेज के इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव और एम है जो हो जाएंगे। Next one is important question. यहाँ पर क्वेश्चन देखिए अपगार स्कोर को लेके है। क्वेश्चन है what is the primary critical care observation for Apgar scoring. तो अपगार स्कोरिंग में प्राइमरी क्रिटिकल ऑब्जर्वेशन क्या होगी? सबसे पहले आप क्या है जो चेक करेंगे। अपगार स्कोर को आपको पूरा है जो याद करके जाना है अपने एग्जाम के लिए, कुछ भी पूछ सकते हैं। डिस्कवरी से लेके कितने पॉइंट्स दिए जाएंगे, कि अपगार का फुल फॉर्म क्या होगा, सबसे पहले हम क्या चेक करेंगे। तो यहाँ पर अपगार स्कोर में सबसे पहले जो हम चेक करेंगे वो होगी हार्ट रेट। क्या होगी? हार्ट रेट सबसे पहले हमें चेक करना है। क्या? Heart rate. Next one is the causative organism of tetanus is. तो टिटनस का कॉजेटिव एजेंट क्या है? Clostridium tetani, Vibrio cholera, Salmonella typhi या फिर क्लोस्ट्रीडियम वेल्ची।
तो यहाँ पर टिटनेस का पॉजिटिव एजेंट के साथ साथ टिटनेस का ट्रीटमेंट की जो कैटेगरी है वो आपको पढ़ के जाना है। तो टिटनेस के लिए यहाँ पर पॉजिटिव एजेंट क्या है, वो है Clostridium tetani. Salmonella typhi typhoid के लिए, विब्रियो कोलेरा है जो कोलेरा के लिए है। तो यहाँ पर आपको क्या याद रखना है, टिटनेस के लिए क्या है यहाँ पर responsible, Clostridium tetani. Next one is ASHA worker is posted in all following all given below places except तो ASHA accredited social health activist, full form याद रखें, एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट सभी जगह पोस्टेड होंगे किसी एक जगह को छोड़कर। फील्ड विजिट में, सब सेंटर में, कम्युनिटी सेंटर में, सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल। तो आशा वर्कर फील्ड विजिट पे होंगी, सब सेंटर में भी होंगी, कम्युनिटी सेंटर में होंगी, प्राइमरी हेल्थ सेंटर में होंगी, लेकिन स्पेशलिटी हॉस्पिटल में नहीं होंगी। Next and most important question, Apgar score, Glasgow coma scale और ब्रेडन स्केल, पार्टोग्राफ, बेसिक जो यहाँ पर ग्राफिक्स और इम्पोर्टेंट जो भी कैलकुलेट करने के मेजर्स हैं उनको आप याद रख के जाएं। तो ग्लासगो कोमा स्केल से हम क्या चेक करेंगे, level of consciousness, neurological assessment, fluid volume या फिर इंट्राक्रैनियल प्रेशर। तो ग्लासगो कोमा स्केल से हम क्या करते हैं, लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस चेक करते हैं, सबको पता है। लेकिन अब ग्लासगो कोमा स्केल से डायरेक्ट लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस नहीं आता है तो जो स्कोरिंग है वो याद रखें। बेस्ट रिस्पॉन्स क्या होगा, 15 पॉइंट्स हैं जो दिए जाएंगे, और यदि बिलो 3 जाता है that means patient क्या है, 3 से भी कम जाता है पेशेंट क्या है जो कोमा में चला गया होता है, टोटली अनरिस्पॉन्सिव पेशेंट क्या देंगे 3। अब यहाँ पर आपको पता है कि 15 बेस्ट रिस्पॉन्स है, 8 और उससे कम आता है तो कोमाटोज, और 3 आता है तो पेशेंट अनरिस्पॉन्सिव हो जाएगा। अब यहाँ पर 3 चीज़ें चेक की जाती हैं इसमें, eye opening, best verbal response और बेस्ट मोटर रिस्पॉन्स। अब इनमें पॉइंट हैं जो मेन और मोस्ट इम्पॉर्टेंट है एग्जाम में आपको पूछे जाते हैं। यदि आपने आई ओपनिंग रिस्पॉन्स कहा तो उसने तुरंत ओपन कर ली तो हम 4 पॉइंट दे देंगे। स्पीच कुछ बोला तो 3 दे देंगे, पेन के लिए कहता तो 2 दे देंगे, और रिस्पॉन्स नहीं दिया तो ओनली 1 पॉइंट देंगे। तीनों में वर्बल, मोटार और आई ओपनिंग तीनों में यदि रिस्पॉन्स नहीं देता तो हम क्या देंगे, 1-1 पॉइंट देंगे। बेस्ट वर्बल में यदि पेशेंट किस टाइम क्या है, प्लेस क्या है, पर्सन क्या है देता है, that means patient क्या है, प्रॉपर कॉन्शियस है, 5 पॉइंट हम यहाँ पे दे देंगे। कंफ्यूजिंग है तो 4 देंगे, कुछ भी इनअप्रोप्रिएट वर्ड बोलता है तो 3 दे देंगे, इनकॉम्प्रीहेंसिबल साउंड करेगा तो 2 दे देंगे, और कोई रिस्पॉन्स नहीं करेगा तो 1 पॉइंट। ऐसे ही मोटर रिस्पॉन्स में आपने जो कुछ बोला उसने सुना और किया, that means उसने आपकी कमांड फॉलो की, तो कितने पॉइंट देंगे, 6। अब यहाँ पर आपने उसने आपके लिए बताया कि कहाँ पर पेन हो रहा है तो उसके लिए 5 देंगे। फ्लेक्शन विड्रावल फ्रॉम पेन, 4 point, abnormal flexion रहता है तो 3, डिक्रिप्टेट होगा, एक्सटेंशन रहेगा तो 2 और कुछ रिस्पॉन्स नहीं तो 1। तो 1 1 1 जब पर्सन कोई रिस्पॉन्स ना दे that means patient क्या होगा, अनरिस्पॉन्सिव, तो 3 देंगे। और 8 से कम देते हैं that means patient क्या हो रहा है, कोमा की कैटेगरी में जा रहा है, और बिलो 3 चला जाता है that means patient क्या है, कोमा में चला गया है। Next one is when a client sustains a deep partial thickness burn because of severe sunburn, the nurse teaches that the best first aid measure is. First aid आपको क्वेश्चन एग्जाम में आना है। यदि कोई deep partial thickness burn patient है, क्योंकि वो किससे हुआ है, सनबर्न के कारण, सीवियर सनबर्न से, nurse teach that the best first aid measure is. तो यदि आप ही मान लीजिए अच्छी तेज़ धूप में जाइए, 40-50 डिग्री सेल्सियस की धूप में आपको डीप पार्शियल थिकनेस बर्न होगा, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, dry sterile dressing, cool moist towels, vitamin A and D ointment, analgesic sunburn spray. तो ऐसे केस में आप क्या करेंगे कि जब आपको सीवियर सनबर्न के कारण डीप पार्शियल थिकनेस बर्न हुआ है, तब आप गीली मॉइस्ट टॉवल लेंगे, ठंडी टॉवल लेंगे और जिस एरिया में बर्न हुआ है वहाँ पर रखेंगे। Next one is which organ of the body involve in the process of respiration. तो रेस्पिरेटरी प्रोसेस के लिए कौन सा ऑर्गन है जो इन्वॉल्व रहेगा, ब्रेन, किडनी, लीवर या फिर लंग्स। तो सबको पता है रेस्पिरेशन में कौन सा ऑर्गन रहेगा active, lungs. Next is full form of DOTS. DOTS से आपको कब ऐड हुआ है, कितना इसका ड्यूरेशन होता है, एग्जाम में आता है और लोगो भी आ सकता है इसका। तो डॉट्स का फुल फॉर्म बताना है, तो डॉट्स का फुल फॉर्म होता है directly observe treatment short course. क्या है? Directly observe treatment short course. ये यहाँ पर WHO ने RNTCP के साथ इसको 1997 में ऐड किया था। Next one is the female hormone secreted from ovary is. तो फीमेल हार्मोन जो कि ओवरी से रिलीज होंगे वो कौन से हैं? Follicle stimulating hormone, estrogen, luteinizing hormone या फिर ऑल ऑफ the above. तो यहाँ पर जो हार्मोन ओवरी सीक्रेट करती है वो कौन सा है? वो एस्ट्रोजन हार्मोन। क्या है? एस्ट्रोजन हार्मोन जो कि ओवरी रिलीज करेगी। Next one is the site of fertilization in human is. तो ह्यूमन में फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस कहाँ पर होती है? फैलोपियन ट्यूब, यूट्रस, ओवरी या फिर वेजाइना। तो यदि आपको फर्टिलाइजेशन पूछते हैं तो कहाँ होगा? फैलोपियन ट्यूब के एम्पुला पार्ट में। इम्प्लांटेशन पूछते हैं तो कहाँ होगा? यूट्रस में। यदि यूट्रस में नहीं होगा, फैलोपियन ट्यूब में ओविडक्ट में ही इम्प्लांटेशन हो जाएगा, तब उसको क्या कहेंगे? Ectopic pregnancy. लेकिन यदि फर्टिलाइजेशन की बात करें तो फैलोपियन ट्यूब के एम्पुला पार्ट में फर्टिलाइजेशन होगा एंड then after implantation कहाँ पर होगा? यूट्रस में। फैलोपियन ट्यूब को हम क्या कहते हैं?
Oviduct. Next one is metronidazole is commonly used to treat. तो मेट्रोनिडाजोल किसको ट्रीट करने में यूज़ की जाएगी? टाइफॉइड, कोलेरा, डिसेंट्री या फिर डायरिया। ट्रीट करने में यूज़ होती है डिसेंट्री को ट्रीट करने में। अब डिसेंट्री डायरिया से किस तरीके से डिफरेंस है, तो डिसेंट्री में जो स्टूल है उसके साथ म्यूकस और ब्लड भी आएगा। एक मेन और मोस्ट इम्पॉर्टेंट डिफरेंस है जो आपको याद रखना एग्जाम में आता है कि डिसेंट्री और डायरिया है तो यदि कौन सा साइन इनको डिफ्रेंशिएट करेगा तो होगा म्यूकस और ब्लड, जो कि क्या करेंगे, डिसेंट्री को डिफ्रेंशिएट करेंगे। Next one is DOTS therapy category 1 is provided for the period of time. तो डॉट्स की जो कैटेगरी 1 है, दो कैटेगरी हुए हैं जनरली, 1 और 2। तो कैटेगरी फर्स्ट है जो कि डॉट्स की कितने ड्यूरेशन के लिए रहेगी। डॉट्स थेरेपी में मेडिसिन दी जाती हैं, first line anti tubercular drug दी जाती हैं इसमें। तो यहाँ पर कितने ड्यूरेशन के लिए दी जाएंगी, 6 मंथ, 7 मंथ, 8 मंथ या फिर 9 मंथ। तो डॉट्स की जो कैटेगरी फर्स्ट है इसमें टोटल 6 मंथ के लिए मेडिसिन दी जाती हैं, जो कि कैसा होगा, कलर कोड होगा। जो बॉक्स का जो कैटेगरी फर्स्ट मेडिसिन दी जाएगी रेड बॉक्स होगा, कैटेगरी सेकंड देंगे हम तो कौन सा होगा, ब्लू बॉक्स। अब कैटेगरी फर्स्ट में 6 मंथ का ड्यूरेशन होता है, कैटेगरी सेकंड में 8 मंथ का। याद रखना है कैटेगरी फर्स्ट में कितने महीने का ड्यूरेशन होगा, 6 मंथ का, और कैटेगरी सेकंड पूछते हैं तो 8 महीने का। अब यहाँ पर किस तरीके से कैटेगरी पता होगी, new sputum smear positive, new sputum smear negative, new extra pulmonary और न्यू अदर्स। तो ये क्या हो जाएंगे, यहाँ पर कैटेगरी फर्स्ट में आ जाएंगे। सेकंड में रिलैप्स रहेंगे आपके यदि result sputum positive failure report आएगी तभी किस में आएंगे, कैटेगरी सेकंड में, और ये कितने टाइम के लिए रहेगी, 8 मंथ के लिए। Next one is VVM is used for monitoring the potency of the vaccine vial monitor से हम कितने टेम्परेचर पर वैक्सीन को रखना है, कैसे ख़राब होने से बचाना है वो करेंगे। तो यहाँ पर कौन सी वैक्सीन है जो VVM की पोटेंसी को फॉलो करेगी, DPT vaccine, hepatitis B vaccine, OPV vaccine या फिर टाइफॉइड वैक्सीन। तो कौन सी वैक्सीन है VVM जो कि उसकी पोटेंसी को चेक करेगा, तो कितने टेम्परेचर कौन सी वैक्सीन रखनी चाहिए जिससे वो क्या होगी, ख़राब नहीं होगी, वेस्ट नहीं होगी, उसके लिए VVM use किया जाएगा। और कौन सी वैक्सीन है तो वो है यहाँ पर OPV vaccine, oral polio vaccine. Next one is which hormone coordinates uterine contractions after the delivery. तो कौन सा हार्मोन है जो कि यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन को कोऑर्डिनेट करने का काम करेगा आफ्टर the delivery. Even जब लेबर पेन आते हैं, यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन आते हैं, तब से लेके आफ्टर the delivery तक कौन सा हार्मोन है जो कि यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन का काम करेगा, तो वो है यहाँ पर ऑक्सीटोसिन हार्मोन। क्या है, oxytocin hormone. Next one is partograph is used to.
Partograph is used to, तो पार्टोग्राफ का यूज़ किसके लिए किया जाता है? जो एक ग्राफिकल प्रेजेंटेशन दिया जाता है जब यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन आते हैं उस टाइम पर, तो एक पार्टोग्राफ है जो एक पेपर जैसे आपने देखा होगा लेबर रूम में आपको देखने को मिलेगा। तो पार्टोग्राफ में आप क्या चेक करेंगे? Assess the fetal wellbeing in the labour, assess the condition of an baby at birth, record the events of pregnancy या फिर assess the progress of labour. तो पार्टोग्राफ में क्या किया जाएगा कि लेबर की प्रोग्रेस क्या है, यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन कैसे आ रहे हैं, तो ये सब किस में है जो नोट डाउन किया जाएगा वो होगा पार्टोग्राफ में। और एक जो पेपर टाइप से देखा होगा आपने वो क्या कहलाता है, partograph. Next one is oxygen administration through nasal cannula should not more than. तो ऑक्सीजन एडमिनिस्ट्रेशन जब नेजल कैनुला से करते हैं तो कितने से ज़्यादा ऑक्सीजन एडमिनिस्टर हमें नहीं करनी है नेजल कैनुला से। 2 to 4 litre, 4 to 6, 6 to 8 या फिर 8 to 10 litre. तो यदि नेजल कैनुला की बात हो रही है तो हमें मोर देन 2 to 2 से 4 लीटर है जो ऑक्सीजन से ज़्यादा एडमिनिस्टर नहीं करना है, क्योंकि क्या होगा इससे म्यूकोसा ड्राइनेस होगी और इरिटेशन ज़्यादा होगा। तो क्या करना है, हमें 2 से 4 लीटर से ज़्यादा ऑक्सीजन एडमिनिस्टर नहीं करना है थ्रू the nasal cannula से। Next one is the most accurate method to check proper replacement of Ryle's tube is by. तो राइलेस ट्यूब क्या है, यहाँ पर NG tube है, तो प्रॉपर तरीके से लगाई गई है, प्लेसमेंट हुआ है या नहीं हम कैसे चेक करेंगे? Auscultation by pushing air through Ryle's tube, aspiration through Ryle's tube, x-ray of the chest या फिर checking bubbling on the Ryle's tube outlet in water. तो राइल्स ट्यूब प्रॉपर तरीके से प्लेस नहीं हुई है, NG tube है जो, कैसे हम चेक करेंगे? चेस्ट एक्सरे करके चेक कर सकते हैं। रही इमेज जो एग्जाम में आपको आ सकती है राइल्स ट्यूब की। तो क्या एक NG tube है राइल्स ट्यूब, तो इसको हम चेस्ट एक्सरे करके कंफर्म कर सकते हैं कि प्रॉपर प्लेसमेंट हुआ है इसका या नहीं। Next one is most important question. An autoclave is a pressure chamber used to sterilize equipment and supplies by maintaining. तो इजी क्वेश्चन है कि ऑटोक्लेव में कितना प्रेशर कितने ड्यूरेशन के लिए रहेगा। 121 degree Celsius and 15 PSI for 15 to 20 minute, 150 degree Celsius and 15 PSI for 5 minute, 140 degree Celsius and 15 PSI for 15 minutes या फिर नन ऑफ the above. तो ऑटोक्लेव में जो प्रेशर रखा जाता है और जो टेम्परेचर होता है वो होता है जनरली यहाँ पर 15 से 20 मिनट के लिए 121 डिग्री सेल्सियस रहेगा। तो आप किसको मार्क करेंगे, एक को। और फिर इसका ड्यूरेशन है जो इस चीज़ पर भी डिपेंड करेगा कि कौन सी आइटम्स की आप ऑटोक्लेविंग कर रहे हैं। तो यहाँ पर ऑटोक्लेव का प्रेशर कितना होगा, 121 degree Celsius temperature and 15 PSI for 15 to 20 minute.
Next one is which of the following method of contraception provides protection against STD। तो कौन सी मेथड है जो कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज से भी प्रिवेंट कर सकती है? OCP, IUCD, condom या फिर नॉरप्लांट इम्प्लांट। तो यहाँ पर एक ही जो ऐसे बैरियर मेथड है जिसको हम कहें तो वो है कॉन्डोम, जिससे हम सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज से प्रिवेंट कर सकते हैं। Next is breast self examination involves both. तो ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन में क्या इन्वॉल्व रहेगा? Inspection of breast and palpation of breast tissue, palpation of breast tissue and squeezing nipple for discharge, palpation of breast tissue in axillary lymph node या फिर ऑल ऑफ the above. तो BSc के जो स्टेप होते हैं तो इनमें सभी चीज़ें इन्वॉल्व होंगी कि ब्रेस्ट में कोई लंप का फॉर्मेशन तो नहीं हो रहा तो वो पाल्पेट करना, कुछ एबनॉर्मल डिस्चार्ज तो नहीं हो रहा है वो चेक करना, पाल्पेट करना, लिम्फ नोड में किसी भी तरीके से एक्सिलरी लिम्फ नोड में कुछ इनलार्जमेंट तो नहीं हो रही है वो चेक करना। Next one is which of the following agents most commonly cause the anaphylaxis. तो एनाफिलेक्सिस हमने पढ़ा कि सडनली बीपी डाउन हो जाना, आपको कोई या फिर आप के लिए कुछ अदर प्रॉब्लम्स होना, तो एनाफिलेक्टिक रिएक्शन यहाँ पर है कि किस कारण हो सकता है, क्या चीज़ें हैं जो एनाफिलेक्टिक रिएक्शन को कॉज कर सकती हैं, ड्रग्स, फूड, इंसेक्ट वेनम या फिर ऑल ऑफ the above. तो ड्रग्स से भी होगा, जिसको फूड एलर्जी है उससे भी हो सकता है, इंसेक्ट वेनम कोई भी सांप बिच्छू के काटने से भी हो सकता है। तो क्या है यहाँ पर, ये सभी रीजन है जो एनाफिलेक्टिक रिएक्शन को कॉज कर सकते हैं। Next one is a patient is being treated with tablet digoxin digitalis, what sign and symptoms are indicator of digoxin toxicity. Exam में क्वेश्चन आता है, नोट डाउन कर लें। डिगॉक्सिन टॉक्सिटी का फर्स्ट साइन सिम्टम क्या होगा? कन्वर्जन, ब्लड विजन, वर्टिगो या फिर मसल क्रैम्पिंग। तो इसका जो फर्स्ट साइन होता है वो क्या होता है? Blurred vision. Digoxin digitalis agent यदि ओवरडोज होता है तब हम कौन सा साइन चेक करेंगे पहले, तो क्या होगा? Blurred vision. Next one is there is increased danger of suicide when a patient is. तो सुसाइडल टेंडेंसी सबसे ज़्यादा किस पेशेंट में होगी? Improving from severe depression, extremely depressed, lethargic या फिर फीमेल। तो सुसाइडल डेंजर के साइन सबसे ज़्यादा किस में होंगे, फिर सुसाइड कौन कर सकता है, तो वो होंगे सीवियरली एक्सट्रीमली डिप्रेस्ड पर्सन। कौन से? एक्सट्रीमली डिप्रेस्ड पर्सन, जिसमें सुसाइडल टेंडेंसी सबसे ज़्यादा होती है। सुसाइड है जो कब करेंगे लोग? जब हेल्पलेस होपलेसनेस फील करेंगे तब। तो किसके कारण होगा? डिप्रेशन के कारण। Next one is the number of fingers to be used while checking the pulse. तो जब आप पल्स चेक कर रहे हैं तो कितनी फिंगर यूज़ करेंगे? 1, 2, 3 या फिर 4। पल्स चेक करते टाइम आप कितनी फिंगर्स यूज़ करते हैं? सब लोग करते हैं हॉस्पिटल में, तो कितनी करते हैं? Total 2 finger.
Next is the tube that convey urine from kidney to urinary bladder is. तो ऐसी ट्यूब जो किडनी से यूरिनरी ब्लैडर तक अटैच होती है, जो कि यूरिन को लेके जाती है, तो वो कौन सी ट्यूब है? यूट्रस, यूरेथर, यूरेथ्रा या फिर पेल्विस। तो वो ट्यूब जो कहाँ से अटैच है? किडनी से अटैच होती है, यूरिनरी ब्लैडर तक जाती है और क्या करती है? यूरिन का कन्वे करती है, यहाँ से वहाँ करेगी। तो कौन सी ट्यूब है वो कहलाती है ureter. Next one is how many pairs of salivary glands are there. Salivary glands का मतलब है ऐसी ग्रंथियाँ जो लार का सीक्रेशन करती हैं। कितनी होती हैं? 2 पेयर में, 3 पेयर में, 4 पेयर में या फिर 5 पेयर में। तो टोटल जो सलाइवरी ग्लैंड्स पूछें तो कितनी होंगी? 6। पेयर में पूछें तो 3। कितनी? 3। सबसे बड़ी कौन सी होती है? पैरोटिड। सबसे बड़ी जो यहाँ पर लार ग्रंथि है वो कौन सी? वो है पैरोटिड। फिर आती है sublingual and submandibular gland. कैसी होती है? पेयर में रहेंगी, तो आप किसको मार्क करेंगे? 3 in pair. Next one is when the placenta is implanted completely over the lower uterine segment is called placenta previa. तो प्लेसेंटा किस रीजन से इम्प्लांट होगा लोअर यूट्राइन सेगमेंट में, जिसको हम क्या कहेंगे? Placenta previa. Central part से, मार्जिनल से, पार्शियल सेंट्रल से या फिर साइड लाइंग से। प्लेसेंटा प्रीविया हम कब कहेंगे? जब सेंट्रल पार्ट पर प्लेसेंटा आके क्या हो, लोअर यूट्राइन सेगमेंट के यहाँ से सेंट्रल पार्ट से क्या हो, इम्प्लांट होता है, तो हम उसको क्या कहेंगे? Placenta previa. Next one is baby's weight is triple at the age of. Baby का वेट 3 गुना कब हो जाता है? तो डबल होता है 5 to 6 month में, ट्रिपल होगा 12 मंथ और 1 ईयर में, क्वाड्रिपल होगा 2 ईयर में। Next one is the main clinical feature of projectile vomiting. तो प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग का मेन साइन यहाँ पर क्या है? फीवर, एयर हंगर, डायरिया फिर प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग। तो पाइलोरिक स्टेनोसिस का जो मोस्ट कॉमन साइन है वो क्या है? Projectile vomiting. Non bilious projectile vomiting है जो क्या है? क्लासिकल साइन है किसका? Projectile vomiting, sorry pyloric stenosis का। नेक्स्ट वन is, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। Cheese like greasy white substance covering the newborn skin is. Newborn baby की स्किन को एक चीज़ जैसा वाइट सब्सटेंस कवर करके रखेगा तो वो क्या कहलाएगा? लेन्यूगो, वर्निक्स सेजोसा, मेकोनियम या फिर म्यूकस। तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। जो रात में क्लास होगी आज ही, उसमें इसका आंसर आपको बताया जाएगा। Thank you for watching us, bye bye.